हेलो बच्चा party welcome back to my YouTube channel और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीएमए वाले बच्चों से मुझे एक हेल्प की ज़रूरत है। बेसिकली ये तुम लोगों के कुछ इनपुट चाहिए तो इस वजह से वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तुम लोग मेरे से ऑब्वियसली पूछोगे कमेंट सेक्शन में, भैया अन अकेडमी की क्लास नहीं हो रही है और ये सब चीज़ें इरेगुलर वीडियोस आ रही है यूट्यूब में। तो मेरी हेल्थ बेटा बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे चल रही है, ऊपर ऊपर, नीचे नीचे, ऊपर, नीचे इन दी एयर तो ऐसी चल रही है मेरी हेल्थ। मतलब अभी मैं नॉर्मल हूँ, ये वीडियो बनाने के बाद <laughs> मेरी तबीयत खराब हो जाएगी। मतलब ऐसी टाइप की तबीयत खराब चल रही है। येस कोविड पॉजिटिव नहीं हूँ मैं, लेकिन तबीयत खराब चल रही है। अब क्या पता भाई क्यों ऐसा हो रहा है, पर होप तो जल्दी से ठीक हो जाऊँगा। लेकिन अन अकेडमी क्लास हम लोग आज से रिज्यूम कर देंगे, टेंशन मतलब तुम लोगों को टाइमिंग वगैरह मैं शॉर्ट बना के बता दूँगा। बात करते हैं, ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि मेरे को तुम लोगों के कुछ इनपुट चाहिए है और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो कोई भी बच्चा ये नहीं बोले ये भैया कमेंट सेक्शन में तुम लोगों को बताना है अपने इनपुट्स। कोई बच्चा ये नहीं बोलेगा नहीं भैया this is perfect, this is the way we call perfection. Perfection perfection नहीं चाहिए हमको, चाहिए तुम्हारे यूज़ की चीज़ें होंगी तो तुम तुम्हारे इनपुट ज़रूरी है, तुम्हारे दिमाग लगना ज़रूरी है, ये सब चीज़ें ज़रूरी है। तो यस बच्चों, मैं तुम लोग से बात करने वाला हूँ कि मैं ना कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, हार्ड कॉपी बनाने की, जो कि है सब्जेक्ट कॉस्ट अकाउंटिंग और फाइनेंशियल अकाउंटिंग की। तो पहले मैं कॉस्ट अकाउंटिंग का टारगेट अपना पूरा कंप्लीट कर लूंगा, उसके बाद मैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग में एंटर करूंगा ऑब्वियसली। और ये जो प्रोसेस है मे बी जून अटेम्प्ट वाले बच्चों को मिल पाए और शायद जून को भी नहीं, फिर इस साल के दिसंबर अटेम्प्ट वाले बच्चों को मिल पाए, क्योंकि अच्छा खासा लंबा प्रोसेस होने वाला है, क्योंकि कोई भी अच्छी चीज़ बनने में लगता है बहुत ज़्यादा समय। लेकिन वो मैंने एक प्रोटोटाइप पिछले दो दिन रात रात भर जग के मैंने एक प्रोटोटाइप रेडी कर लिया है सिर्फ चैप्टर नंबर वन का। अब चैप्टर नंबर वन का मैं क्यों मैनेज कर पाया, क्योंकि चैप्टर नंबर वन के मेरे पास नोट्स पहले से पड़े हुए थे, मैंने पहले से ही बना के रखे हुए थे, तो मेरे पास वो तो एक हैंडी हो गया। लेकिन जो डिजाइन और जो स्ट्रक्चर मेरे को रेडी करना था उस स्ट्रक्चर में मैंने उसको इंसर्ट कर दिया। तो मेरे लिए बहुत बड़ा टास्क नहीं था चैप्टर वन रेडी करने में, जो मेरे को टास्क लगा उसका स्ट्रक्चर रेडी करने में ही टाइम लगा, जो भी लगा, ठीक है। तो मैं इस बुक को अभी एकदम प्रोटोटाइप है चैप्टर नंबर वन, लेकिन तुमको अपने इनपुट्स बताने हैं कि इसमें और क्या चीजें ऐड हो सकती है, पर एकदम मेरे को इसको सजाना नहीं दुल्हन के जैसे, हम लोग इसको सिंपल सोबर लगेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा यूजफुल रखेंगे इन नोट्स को, ठीक है। जब भी तुम्हारे पास हार्ड कॉपी में पहुंचेंगे, तुम्हारे पास पहुंचे या ना पहुंचे भाई वो तो गॉड नोस, क्योंकि तुम लोग जून में एग्जाम क्लियर कर लोगे तब फिर तुमको जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इसकी श्योरिटी नहीं है कि हार्ड कॉपी कब तक बनेगी और पूरी बन के रेडी हो जाएगी, लेकिन क्योंकि मैं पूरा अपने हाथ से ही बनाने वाला हूँ, मेरे को कोई भी इतना कैपेबल बंदा नहीं मिला जो मेरे ये काम कर सके और इतनी क्रिएटिविटी डाल सके। लेकिन तुम लोग से मैं इनपुट जरूर लेना चाहूंगा। तो फटाफट से मैं तुम लोगों को एक बार शो करता हूँ, तुम्हारी कॉस्ट अकाउंटिंग की बुक कुछ इस प्रकार से दिख सकती है। दिख सकती है इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी तुम्हारे इनपुट्स लूंगा, तुम चेंजेस करने बोलोगे। तो जैसे मैंने अभी सिर्फ चैप्टर वन का बनाया, देखो इंट्रोडक्शन टू कॉस्ट अकाउंटिंग, ठीक है। और यहाँ पर कुछ एक मोटिवेशनल कोट रहेगा। मेरे को पता है एक गलती यहाँ पर इनिशियली एक गलती यहाँ पर डबल <laughs> यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा रहेगा, तो वो मैं कर दूंगा करेक्ट, ठीक है। फिर यहाँ पर पांच रिकॉर्ड्स रहेंगे। पांच रिकॉर्ड्स मतलब तुम्हारा जून 17, ऑब्वियसली 2016 सिलेबस के बच्चे, तो जून 17 दिसंबर, जून 18 दिसंबर, जून 19 दिसंबर 19, जून 20 दिसंबर 20 और जून 21 दिसंबर 21 में तुम्हारा ये चैप्टर, जिस चैप्टर में हम लोग तुम लोग एंटर करने वाले हो अभी, वो कितने कितने मार्क्स का आया है वो तुम लोग को शो हो रहा होगा। जैसे देखो दस दस मार्क्स, ये बारह मार्क्स, तेरह मार्क्स, तेरह मार्क्स, फिर से ये ग्यारह मार्क्स का आया है, फिर ये ग्यारह मार्क्स का है और फिर अगेन ये बारह मार्क्स का। कुछ इस प्रकार से तुम्हारे पाँच ट्रेंड्स रहे हैं। तो ये कुछ इस तरीके से तुमको चाहे चैप्टर की भाई फिर वो याद आएगी। फिर आएगा तुम्हारा नेक्स्ट पेज में गॉड्स आई। गॉड्स आई मतलब भगवान तुम्हें देख रहे हैं, ठीक है। तो तुम कोई गलत काम नहीं कर सकते। गलत काम क्या होगा? गलत काम बेटा मम्मी पापा की मेहनत है, मेरी मेहनत है, सबकी मेहनत है, तुम उसको व्यर्थ नहीं जाने दे सकते ना। तो भगवान तुम्हारे कर्मों के फल तुमको देगा। तो गॉड्स आई, भगवान आपको देख रहे हैं और भगवान आपको देखेंगे तभी इस प्रोसेस में आप नूब, नूब मतलब होता है भाई जो उस जो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में मास्टर नहीं होता है, ठीक है, एकदम न्यूबी होता है। तो टू गॉड लेवल, और गॉड लेवल तुम लोगों को पता है हमारे केस में क्या होता है। तो तुम लोगों का नूब लेवल से स्टार्ट होके पावर लेवल जाएगा, ग्रोथ लेवल जाएगा, प्रो लेवल जाएगा और गॉड लेवल जाएगा। यहाँ पर तुमको दिख क्या रहा है? तो बेसिकली ये जो पेज है वो तुम्हारे चैप्टर के दो पर्पस को पूरा करेगा। पहला ये कि तुमको चैप्टर इंडेक्स मिल जाएगा यहाँ पर कि इस चैप्टर के अंदर क्या क्या है, हिस्ट्री है, meaning of some special important items है, ठीक है, objectives of cost accounting, scope of cost accounting, financial versus cost accounting, cost versus management accounting, ऐसे करके सारे टॉपिक्स हैं। तो ये टोटल इस चैप्टर के अंदर तुमको पता चल जाएगा उन्नीस टॉपिक हैं और उसके पेज नंबर भी लिखे हुए हैं। आप जब फर्स्ट टाइम पढ़ोगे, फर्स्ट टाइम जब आप रीडिंग मारोगे, तब आप नूब लेवल में टिक कर दोगे कि हाँ भाई मैंने हिस्ट्री फर्स्ट एक बार पढ़ ली है, वैसे मैंने मीनिंग एक बार पढ़ लिया, ऑब्जेक्टिव एक बार पढ़ लिया है, फाइनेंशियल वर्सेस कॉस्ट एक बार पढ़ लिया है। जब आप सेकंड टाइम पढ़ोगे, यानी कि बेसिकली आप फर्स्ट रिवीजन करोगे, सेकंड टाइम पढ़ने का मतलब होता है फर्स्ट रिवीजन, उसमें आपकी जो आ, समझने समझने वाला जो पोर्शन है उस पर आपका ज्यादा फोकस रहेगा एज कंपेयर टू सिर्फ रीड मारना। पहली बार करोगे तो सिर्फ रीड मारने में आपका ज्यादा ध्यान रहेगा, तो फिर आप उस पर टिक मारोगे। फिर आप जब नेक्स्ट टाइम पढ़ोगे तो आप बोल सकते हो tentatively this is your official first powerful revision, तो आप उस पर टिक मारोगे। और फिर आप आओगे प्रो लेवल पे। प्रो लेवल मतलब आपको अब भाई एकदम घुस घुस के नहीं पढ़ना पड़ेगा, अब आप ऊपर ऊपर से भी पढ़ के सारे टॉपिक्स को कवर कर सकते हो। And lastly god level, god level तो वो लेवल होगा जिसमें आप ऐसे पेज पलटोगे और आप बोलोगे अरे हाँ ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है, ये भी आता है, तो वो रहेगा तुम्हारा गॉड लेवल, एग्जाम के टाइम का रहेगा वो। तो ये तुम्हारे पांच लेवल्स रहेंगे जो तुम लोगों को पूरे करने हैं। तो ये पेज तुम्हारा दो चीज पर्पस सर्व करेगा, एक तो तुम्हारे कितने रिवीजन हो रहे हैं और टिक मारोगे तो डोपामीन तो रिलीज हो गई कि वाह यार ये टॉपिक मैंने इतने बार पढ़ लिया, और दूसरी बार तुम्हारे चैप्टर इंडेक्स का भी काम ये पर्पस सर्व कर रहा होगा। तो ये तुम्हारी गॉड्स आई हो गई। फिर यहाँ पर तुम्हारा चैप्टर स्टार्ट होगा और जहां पर तुम्हारा चैप्टर स्टार्ट हो गया, ये देखो फर्स्ट टॉपिक है तुम्हारा हिस्ट्री के ऊपर, मैंने सिंपल रखा है, बहुत ज्यादा इसमें तामझाम नहीं रखा है, ठीक है। हाँ मैंने कुछ कुछ एनिमेशन ये सब डाल के रखे हुए हैं, वो सिर्फ तुमको समझाने के लिए भाई, टॉपिक अंडरस्टूड करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर तुमको हमारा प्यारा लोगो दिखेगा, ठीक है, और नीचे तुम्हारे मेरा नाम <laughs> दिख जाएगा यहाँ पर, ठीक है, मेरा नाम, ओके। अब यहाँ पर तुम लोगों को एक चीज देखने को मिलेगी कुछ अलग हटके, क्या है ये भैया, रिमेंबर मी करके कुछ लिखा हुआ है। तो यस बेटा, मैं क्या करता हूँ, मैं तुम लोगों को रिवीजन कराता हूँ, like free of cost YouTube में रिवीजन कराता हूँ, कॉस्ट अकाउंटिंग और फाइनेंशियल अकाउंटिंग किसी भी चीज का। तो वो पर्टिकुलर चैप्टर जब भी तुम रिवीजन कर रहे हो, फर्स्ट टाइम तो पढ़ोगे तो भाई रेगुलर लेक्चर से ही पढ़ोगे, जब तुम रिवीजन कर रहे हो तो उस टाइम पे तुम रिवीजन करते टाइम पे कोई टॉपिक तुमको क्लिक ही नहीं कर रहा है, तुमको ध्यान भी नहीं आ रहा है, पढ़ के भी नहीं समझ में आ रहा है, बहुत ज्यादा तुम फ्रस्ट्रेटेड हो, एग्जाम पास आ रहा है, तुमको पढ़ के भी नहीं समझ में आ रहा है, तो उसका बेस्ट सोल्यूशन है कि आप उस पोर्शन का वीडियो देख लो। तो स्कैन रिमेंबर मी जो है, ये ये वाला क्यूआर कोड जो है उसको जब आप स्कैन करोगे, लाइक मैं एक एग्जांपल दिखाता हूँ आप लोगों को, ये देखो, लेट्स open the Q R code scanner of my phone, ठीक है। और ये देखो मैंने अपना Q R code scanner scan मतलब ऑन कर लिया है। अब मैं इसको स्कैन कर रहा हूँ। जैसे मैंने इसको स्कैन किया मेरे को ओपन शेयर कॉपी का ऑप्शन है, मैंने ओपन पे क्लिक किया, ठीक है। और ये देखो एक सेकेंड ना, यूट्यूब की ऐड आ गई है। तो मैं बेटा डायरेक्टली रीडायरेक्ट हो गया हूँ यूट्यूब के उस वीडियो में। देख लो जिस वीडियो के अंदर मैंने टॉपिक डिस्कस किया है, जिस वीडियो के अंदर मैंने टॉपिक डिस्कस किया, तो डेडिकेटेडली थ्योरी का तो एक वीडियो है, पर अब भैया थ्योरी में मेरे को यही वाला टॉपिक पढ़ना है, बस हिस्ट्री वाला।
आज की क्लास में हम लोग कॉस्ट अकाउंटिंग सीएमए इंटरमीडिएट की थ्योरी का।
तो बेसिकली तुम लोगों को टाइम स्टैम्प प्रोवाइड किया जाएगा और टाइम स्टैम्प तुमको प्रोवाइड किया जाएगा, उससे तुमको हेल्पफुल हो जाएगा, डायरेक्टली उस टॉपिक पे तुम आ सकते हो। अब ये क्यूआर कोड पहले पेज में नहीं, ये क्यूआर कोड मैंने हर पेज में एक दे के रखा है। क्यों ऐसा? क्योंकि अगर आप भाई किसी पर्टिकुलर पेज में हो तो अब आपको कोई टॉपिक अब पढ़ना है तो आपको फिर पहले पेज में जाना पड़ेगा। नहीं नहीं नहीं, इतना भैया हम एफर्ट्स नहीं डालेंगे, इतने ज़्यादा एफर्ट्स हमसे ना हो पाएंगे, हमारे ऊपर पढ़ाई का प्रेशर है। तो जिस भी पेज में हो उस पेज में आप सीधा रिमेंबर मी को स्कैन करो और आप उस वीडियो में पहुंच जाओगे। ये देखो, तो सारी चीजें मैंने कुछ इस प्रकार से बना के दी है आप लोगों को थ्योरी के लिए। थ्योरी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ फोटोज वगैरह ज्यादा डाल के रखी है, because आपको देख, जैसे ये देखो हम लोगों का जो वो रहता है ना कॉस्ट यूनिट्स वाला क्वेश्चन, कॉस्ट यूनिट्स किस पे रहता है, क्वार्ट, गैलन्स, ठीक है, pound, pint cup, table spoon, या ऐसे इंच, किलोग्राम, ठीक है। तो वो, वो सब चीज़ें, फिर उसके बाद हम लोग उसका कंपोजिट यूनिट निकालते हैं, ये सब चीज़ें। तुम्हारे कॉस्ट सेंटर्स होते हैं, responsibility centre, profit centre, communication, motivation, ठीक है, ये सब जो भी चीज़ें तुम्हारी होती है एक बेसिक थ्योरी के अंदर जो भी चीज़ हम लोग पढ़ते हैं वो सब चीज़ें मैंने कुछ थोड़ी बहुत फोटोज भी लगा के रखी है और थ्योरी भी मैंने शॉर्ट शॉर्ट में लिख के रखी है। अच्छा, तुम लोग को दिखेगा भैया कंटेंट अगर कहीं पर ज्यादा है तो वो इसलिए ज्यादा है क्योंकि तुम्हारा डेडिकेटेड पांच पांच मार्क्स का, तुम लोगों को दिख रहा है हर टाइम में दस मार्क्स के ऊपर के क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि डेडिकेटेड दो क्वेश्चन पांच पांच मार्क्स के आते ही हैं इस चैप्टर से। इस चैप्टर से दो क्वेश्चन पांच पांच मार्क्स के आएंगे ही आएंगे। तो इसीलिए आपको भाई अच्छी खासी थ्योरी लिख के आनी है, दो लाइन में आपको पांच मार्क्स नहीं देगी इंस्टीट्यूट। और लास्ट में तुम्हारी ग्लॉसरी तो मैंने इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से ही ले ली है, ठीक है। तो ये ग्लॉसरीज मतलब क्विक रिवीजन के लिए जो तुम लोगों को यूज होता है टॉपिक ये, तो ये तो इस चैप्टर की कहानी है, थ्योरी चैप्टर है। थ्योरी चैप्टर तो मोर ऑफ अ मॉड्यूल से ही हम पढ़ते हैं, लेकिन हमने इन चीजों को कुछ डेवलप करने की कोशिश की, कुछ ऊपर ले जाने की कोशिश की, कुछ एफर्ट्स यहाँ पर। पर अभी भी स्टिल इसमें अगर डेवलपमेंट का स्कोप है, कुछ भी है, तो आप बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप अपने इनपुट्स दोगे नीचे। आपको ये बुक दिख गई है सामने पूरी, आपको सारी चीजें समझ में आ गई है कि कैसे क्या ये स्ट्रक्चर मैंने बना के रखा है, जो कि मैं आने वाले समय में मे बी हम मेरे को लग जाए दस बारह महीने इसको बनाने में पूरा पूरा, लेकिन जब ये बन के निकल जाएगी तो ये बेस्ट हार्ड कॉपी होनी चाहिए, मार्केट के अंदर सबसे बेस्ट हार्ड कॉपी यही होनी चाहिए। और इसकी जिम्मेदारी मेरी अकेले की नहीं है, सबकी है, हम सबकी, तुम लोग की भी, मेरी भी, सबकी।
तो तुम लोग अपने इनपुट्स इसके अंदर देने होंगे कि क्या कैसे कर सकते हैं, अपने सजेशंस तुम लोग दे सकते हो कमेंट सेक्शन में, और देना ही है ऑब्वियसली, ठीक है। और मेरे को उम्मीद है कि फिर हम लोग इसको बेस्ट बना के छोड़ेंगे लास्ट में, at last we are going to make it the best, ठीक है। तो ये हो गया हमारी आज की कहानी। उसके बाद मैं तुम लोग को ये भी बता दूं, या ये हो गया वीडियो अपना कंप्लीट। मैं अनअकैडमी में आज से फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग दोनों भी स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि अब हम लोग बहुत डीले हो गए हैं, तो अब मेरे को कवर अप करना पड़ेगा फास्टली, तो इसलिए मैं दोनों भी स्टार्ट कर रहा हूँ। तो टेंटेटिवली तुम्हारी तीन क्लासेज इन अ डे भी हो सकती है, तो हम लोग कोशिश करेंगे एक क्लास सुबह रखें और दो क्लासेस शाम को रखें। ओके बच्चों, तो बस फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, और इस एफर्ट्स को, इस प्लान को हमको एग्जीक्यूट करना है अच्छे से। तब तक के लिए God bless you, take care and bye bye.